पॉलिस की जानकारी के अनुसार ब्यावर से पाइस डेरी में लगी हुई गाड़ी जो दूस अपले का काम करती है जिसमें दूत के पाऊ से भरे 13 केरेट साइट लेकर आरोपी फरार हो गया था जिसके बाद वह बाकरवासी स्तित्कालूराम पाहड़े के कबाड़ी के गोदाम पर बेचकर आरोपी फरार हो गया था पीडी द्वारा ब्यावर थाना पुलिस को जानकारी देने पर दोन चेतर में नाकाबांदी करवाई गए थी वही चोड़ी वी पीकप को GPS ट्रेकिंग सिस्टम के जरी गाड़ी की लोकस्टन टेस्ट करके जेतान थाना पुलिस को सूचना दी गई जिस पर जेतान थाना पुलिस ने 25 डेरी में लगी पीकप को बाकरवासी स्तित कबाड़ी के गोदाम से ब्रामत के आ गए वही गोदाम से अन्य गाड़ीों के पूराने पार्ट भी पुलिस ने प्रामत के हैं जेतान थाना पुलिस ने कालो नाम पहाड़ी को ग्रेपतार कर नियाले में पेस किया जहां से कोट के आदेस पर उसे जेल भेज दिया गया है वही मामले में पेचने के आरोप में पूरी पुत्र चेतनपुरी जुजन रर्णिवसी जो की इस मामले पराचल रहा है जिसकी पुलिस सरगर्मी से तलास में जुटी है प्रेता हम से मावी जैन की रिपूर्ट नियूजन डेट राजस्तान झाल झाल